Hi everyone, welcome to car driving series lesson number two car gear. पिछले वीडियो में हमने सीखा था कार के कंट्रोल्स के बारे में। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं car gear lever के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। यह है फाइव गियर manual transmission. कई कारों में सिक्स गियर का भी ऑप्शन दिया होता है depending on the car engine. तो आपको क्या करना है, जब भी आप न्यू कार में बैठें तो आपको नोटिस करने हैं ये सिम्बल्स जो कि गियर नॉब के ऊपर दिए होते हैं। अभी मेरा गियर न्यूट्रल पोजीशन में है। न्यूट्रल पोजीशन हमेशा थ्री, थर्ड और फोर्थ के बीच में होती है। अगर आपको गियर एंगेज करना है फर्स्ट में तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको प्रेस करना होगा क्लच। अभी हम हैं यहाँ पे, तो हमें जाना होगा लेफ्ट एंड then forward. तो आपका गियर एंगेज हो गया फर्स्ट गियर में। अब वापस से हमें न्यूट्रल में आना है तो हम करेंगे क्लच को प्रेस एंड then just मैं पीछे की तरफ पुश कर दूंगा तो ये आ जाएगा सेंटर में। अगर आपको चेक करना है कि आपका गियर न्यूट्रल में आ गया है तो उसके लिए सिंपल सी ट्रिक है। आप क्या करेंगे, गियर नॉब को लेफ्ट एंड राइट में पुश करके देखेंगे। अगर वो इजीली लेफ्ट एंड राइट हो रहा है इसका मतलब आपका गियर न्यूट्रल में आ चुका है। अब सेकंड में आने के लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले हम फिर से फर्स्ट में जाएंगे, मैं दबाऊंगा क्लच। अब आपको फिर से सेकंड में आना है तो मैं दबाऊंगा clutch and then just first के पीछे सेकंड गियर है, मैं आ गया हूँ सेकंड गियर में। अगर आपको थर्ड गियर में आना है तो मैं फिर से आऊँगा न्यूट्रल में, ये है न्यूट्रल एंड थर्ड है न्यूट्रल के जस्ट आगे, तो मैं गियर को कर दूंगा जस्ट आगे की तरफ पुश। वैसे ही फोर्थ गियर के लिए मैं हूँ न्यूट्रल पे, पीछे की तरफ पुश करूँगा। अभी ये एंगेज हो गया है फोर्थ गियर। सिमिलरली मैं आ गया फिर से न्यूट्रल गियर पे। फिफ्थ में आने के लिए मेरे को राइट एंड then straight जाना है, तो अभी मैं आया राइट एंड स्ट्रेट। आपका हैंड प्लेसमेंट भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है गियर एंगेज करने के लिए। लाइक फर्स्ट में अगर आपको आना है, फर्स्ट एंड सेकंड में आपको आना है तो आपको प्रेशर डालना होगा लेफ्ट की तरफ। मैं ऐसे नहीं रख सकता, ऐसे नहीं रख सकता, मुझे रखना पड़ेगा इस तरीके से। मैंने प्रेशर क्रिएट किया लेफ्ट की तरफ एंड then आगे, तो ये मेरा फर्स्ट में एंगेज हो गया। सिमिलरली सेकंड में आने के लिए आपको प्रेशर इस साइड रखना होगा, इस तरफ प्रेशर रखते हुए आपको पीछे की तरफ मूव करना है, तो आपका गियर सेकंड में एंगेज हो गया। सिमिलरली न्यूट्रल में आ जाता हूँ। अगर हमें थर्ड में जाना है तो मैं आगे की तरफ प्रेशर क्रिएट करूँगा, अगर पीछे की तरफ आना है तो मैं जस्ट आगे से पीछे की तरफ गियर एंगेज करूँगा। फिर से मैं न्यूट्रल में आता हूँ। अगर मुझे फिफ्थ में एंगेज करना है तो मैं प्रेशर यहाँ से क्रिएट करूँगा।
सिंपल। बात करते हैं रिवर्स गियर की। कई कारों में इसकी पोजीशन डिफरेंट जगह पे होती है, लाइक फिफ्थ के पीछे भी हो सकती है, फिफ्थ के पास में भी हो सकती है। तो आपको नोटिस करना है कि आपके कार में ये रिवर्स गियर की पोजीशन क्या है। उसके बाद कई कारों में मैकेनिज्म भी डिफरेंट होते हैं। कई कारों में आपको डायरेक्टली आप रिवर्स में एंगेज कर सकते हैं। अगर वो फिफ्थ के पीछे हुआ तो आप जस्ट पीछे की तरफ पुल करके आप उसको एंगेज कर सकते हैं। मैं बैठा हूँ रेनॉल्ट ट्राइबर में, जिसमें एक सेफ्टी फीचर दिया हुआ है, ये लिवर, जिसे मुझे पुल करना होता है। पुल करके मैं क्या करूँगा, डायरेक्शन देखूँगा रिवर्स की, ये है लेफ़्ट और स्ट्रेट, तो मुझे पुल करना है and left and straight engage कर देना है। आपने सुना होगा एक बीप साउंड जो कि इंडिकेट करता है कि मेरा गियर रिवर्स में एंगेज हो गया है। तो उम्मीद है आपको सब समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट लेसन में हम जानेंगे कार एडजस्टमेंट्स के बारे में, I R V M, O R V M, seat adjustments and other adjustments के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कोई भी सवाल या सजेशन हो तो कमेंट करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल car Jankar को। Thank you.